Hello Friends, मेरा नाम है Amit, welcome to my YouTube channel. तो पिछले हफ्ते स्टॉक ऐसे ही चले थे जैसे हमने बात करी थी, और निफ्टी और बैंक निफ्टी भी लगभग वैसे ही काम करा है जैसे हमने लास्ट टाइम बात करा था। तो चलिए इस हफ्ते मैंने आपके लिए कौन से stocks आइडेंटिफाई करके रखे हैं उसको देखते हैं और निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर मेरा व्यू देख लेते हैं। तो चलिए without wasting much time video शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरे स्क्रीन पे आपको Nifty50 का चार्ट दिख रहा है 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे। पहले तो मैं इसे डेली टाइम फ्रेम पे कन्वर्ट कर देता हूँ। हम बहुत समय से बात करते हुए आ रहे हैं कि ये जो इसका निफ्टी का रेजिस्टेंस था इसको उसने क्रॉस किया है जब से, तब से ये ऊपर ही जा रहा है, एक बार भी 20 EMA को टेस्ट करने नहीं आया है, राइट। मार्केट आइडली ऐसा सीधा सीधा नहीं जाता है ऊपर। आप जब भी देखेंगे मार्केट सीधा सीधा ऊपर जा रहा है मतलब कोई गड़बड़ लगती है, लेकिन जब तक 20 EMA को टेस्ट नहीं करा है तब तक कोई कंफर्मेशन नहीं होता है नीचे गिरने का। तो चलिए देखते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे निफ्टी का क्या व्यू दिख रहा है। तो छोटे टाइम फ्रेम पे 30 मिनट के टाइम फ्रेम के 200 को यहाँ पे इसने टेस्ट करा था लगभग 26 जून के आसपास। उसके बाद अभी ऊपर गया है, एक महीना होने को आ गया है। निफ्टी 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी नीचे 200 को टेस्ट करने नहीं आया है। यहाँ पे इसका एक जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिख रहा है वो है 19,520 का। यहाँ पे निफ्टी अगर टेस्ट करने आएगा तो एक बहुत ही बढ़िया बाय बनेगा। और जब तक डिसिसिवली 30 मिनट्स के नीचे क्लोज नहीं देता तब तक निफ्टी अपना ट्रेंड जो है वो चेंज नहीं करेगा। 30 मिनट्स के 200 के नीचे जब तक निफ्टी क्लोज नहीं देगा तब तक डिसिसिवली नीचे जब तक क्लोज नहीं देगा तब तक जो है निफ्टी अपने ऊपर के ट्रेंड में ही रहेगा, राइट। निफ्टी को अगर ट्रेंड चेंज करना है शॉर्ट टर्म के लिए भी तो उसको 30 मिनट्स का जो 200 है उसको तोड़ के नीचे ट्रेड करना पड़ेगा, राइट। तो फिलहाल हम ऊपर का सौदा ही देखेंगे, मतलब लॉन्ग के सौदे ही देखेंगे, और यहाँ पे अगर इस सपोर्ट पे आएगा तो हम बाय करेंगे, एल्स हम वेट करेंगे, निफ्टी की चाल को देखेंगे। ऐसा भी नहीं कि इससे और ज्यादा ऊपर चला जाए और हम बैठे रहें, राइट। यहाँ पे जो इसका एक रेजिस्टेंस दिख रहा है इसके ऊपर अगर गैप अप ओपन होता है तो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर नीचे से कैंडल क्रिएट होगी ऊपर क्लोज होगी तो हम लॉन्ग का सौदा लेंगे और ये इसका स्टॉप लॉस लगाएंगे 19,700 का, राइट। तो ये था निफ्टी के ऊपर मेरा व्यू। बढ़ते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। बैंक निफ्टी में भी पहले हम आपको डेली चार्ट दिखा देते हैं। डेली चार्ट में आप देखेंगे जैसे निफ्टी ने एक रेजिस्टेंस तोड़ा था, बैंक निफ्टी ने भी ये रेजिस्टेंस तोड़ा जिसके बारे में हम काफी समय से बात करते आ रहे हैं। और बैंक निफ्टी में लास्ट वीक ही जो है 30 मिनट्स टाइम फ्रेम पे बहुत ही प्यारा कॉन्ट्रैक्शन Setup बना, जो हमारा Setup है जिसमें सारी ईएमएस कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है और 200 EMA पे लैंड करके फिर ऊपर की यात्रा रिज्यूम करती है। बैंक निफ्टी ने भी सेम वैसे करा। यहाँ पे जो इसका एक रेजिस्टेंस था जब से इसने इसको ब्रेक करा है तब से ऊपर ही जा रहा है, राइट। इसमें अगर किसी ने लॉन्ग का सौदा लेके रखा हुआ है तो उसे ट्रेल कर सकता है 200 EMA के जरिए या फिर 100 EMA के जरिए, राइट। उसके नीचे अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकता है और एग्जिट जो है जैसे ही 100 EMA के नीचे या 200 EMA के नीचे कैंडल क्लोज देगी तो एग्जिट कर सकता है। ये हो गया उनके लिए जिन्होंने ऑलरेडी बैंक निफ्टी में सौदा लेके रखा हुआ है, लेकिन जिन्होंने नहीं लिया है अभी तक वो ये प्राइस पे आने का वेट कर सकते हैं।
45,905 का। यहाँ पे अगर 30 मिनट की कैंडल आएगी और एक बुलिश कैंडल जब बनेगी उसके हाई के ऊपर हम बाय करेंगे और ये जो स्टॉप लॉस है ये एरिया, ये हम स्टॉप लॉस रखेंगे जो मैंने अभी लाइन ड्रॉ करी विच इज 45,650 के आसपास, राइट। ये इसका एक स्टॉप लॉस एरिया रहेगा। ये तभी ही हम करेंगे जब यहाँ पे एक बुलिश कैंडल बनाएगी और ऊपर जाने की हमको संकेत देखेंगे 30 मिनट्स टाइम फ्रेम पे बैंक निफ्टी के ऊपर। तो ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जो है stocks of the week, right. तो मैंने आपके लिए इस हफ्ते सारे स्टॉक्स जो है 30 मिनट पे शॉर्टलिस्ट करके रखे हैं। प्रीवियस कुछ समय से मैं 30 मिनट पे पूरा फोकस कर रहा हूँ, जैसे आने वाले हफ्ते में ही हमारा जो स्टॉप लॉस या फिर टारगेट है वो अचीव हो जाए और हमें एंट्री बराबर से मिल जाए, बराबर। तो सबसे पहले स्टॉक आता है F D C limited. F D C limited जो है उसका 30 मिनट का टाइम फ्रेम पे आप देखेंगे ये एक इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिख रहा है 337 का। इसके ऊपर जैसे ही 30 मिनट की कैंडल क्लोज देखी हम इसमें हमारी बाई की एंट्री डाल देंगे और 200 ईएमए का स्टॉप लॉस लेके इसमें हम राइट करेंगे वन रेशियो थ्री टारगेट के लिए, ठीक है। बढ़ते हैं अगले स्टॉक की तरफ। उससे पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट है। मैं इस video के एंड में एक क्वेश्चन रेज किया है किसी सब्सक्राइबर ने कि यही strategy उसे शॉर्ट साइड भी यूज करनी है, उसे कैसे यूज करते हैं। बहुत ही सिंपल है, मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया हुआ है, लेकिन आज फिर से एक बार रिवीजन कर देंगे उसका, तो एंड तक video देखिएगा अगर आपको शॉर्ट साइड भी समझना है तो, राइट, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले स्टॉक की तरफ। इस हफ्ते के लिए जो अगला स्टॉक है वो है राणे होल्डिंग। राणे होल्डिंग में आप देखेंगे मैंने रेजिस्टेंस लाइन और सपोर्ट लाइन ऑलरेडी ड्रॉ करके रखी है। 1139 के ऊपर जब प्राइस निकलेगी 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे ऊपर कैंडल क्लोज देगी तो ही हम इसमें एंट्री लेंगे। और ये जो नीचे का स्टॉप लॉस मैंने हाईलाइट करके रखा है 1088 का, यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके इसमें हम राइट करेंगे राणे होल्डिंग में, राइट। बढ़ते हैं अगले स्टॉक की तरफ। अगला स्टॉक जो है जीपीपीएल है। जीपीपीएल में भी सेम मैंने रेजिस्टेंस लाइन जो है वो ड्रॉ करके रखी है। 123.5 के ऊपर जैसे ही प्राइस निकलेगा हम इसमें बाई की एंट्री ले लेंगे और 200 ईएमए का स्टॉप लॉस लेके इसमें हम राइट करेंगे वन रेशियो थ्री टारगेट के लिए। बढ़ते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक जो है मेलकॉम इंडिया, उसमें भी मैंने एक रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ करके रखी है 1089.9, मतलब मोटा मोटी 1090 के ऊपर जैसे ही 30 मिनट की कैंडल क्लोज देखी उसमें हम बाई की एंट्री ले लेंगे। और नीचे जो मैंने स्टॉप लॉस लगा के रखा है 1034 का, इसमें हम स्टॉप लॉस लगा के इसको हम वन रेशियो थ्री टारगेट के लिए राइड करेंगे अगले हफ्ते में, ठीक है। बढ़ते हैं इस हफ्ते का जो लास्ट स्टॉक है उसकी तरफ। इस हफ्ते का जो लास्ट स्टॉक है उसका नाम है जय भारत मारुति। जय भारत मारुति जो है ऑटो सेगमेंट का स्टॉक है। ऑटो सेक्टर आप देख रहे होंगे कि बहुत ही शानदार तरीके से परफॉर्म कर रहा है। अगर नहीं तो मैं आपको उसका व्यू दिखा देता हूं एक मिनट में। पहले स्टॉक को देख लेते हैं। ये स्टॉक का जो रेजिस्टेंस है वो 320 का है। 320 के ऊपर जैसे ही 30 मिनट की कैंडल निकलेगी इसमें हम हमारी बाई की एंट्री डाल देंगे और 200 ईएमए का स्टॉप लॉस लेके इसमें हम राइड करेंगे। तो जल्दी से मैं आपको ऑटो सेक्टर का भी चार्ट दिखा देता हूँ। क्यों मैं कह रहा था कि ऑटो सेक्टर जो है वो बहुत अच्छे से ऊपर जा रहा है, राइट। ऑटो सेक्टर का मैं आपको पहले मंथली चार्ट दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कैसे रॉकेट के जैसे ऊपर जा रहा है, अपना पूरा ऑल टाइम हाई भी ब्रेक कर दिया है। वीकली टाइम फ्रेम में भी ऊपर जा रहा है और डेली टाइम फ्रेम में भी ऊपर जा रहा है और 20 EMA का सपोर्ट लेके जा रहा है। ये बहुत ही बड़ी बात होती है जब 20 EMA का सपोर्ट लेके कोई भी स्टॉक या कोई भी इंडेक्स ऊपर जाता है, that means उसमें बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है।
और चारों ईएमएस जो है अलाइंड है, मतलब चारों आ, मतलब लॉन्ग टर्म, मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म तीनों ट्रेंड इसके अप है। इसकी वजह से जो है ऑटो सेक्टर बूमिंग है, आने वाले एक साल तक ये बूमिंग रहेगा ऐसा मेरा अनुमान है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं। जिस सब्सक्राइबर ने लिखा था कि इस स्ट्रेटेजी को शॉर्ट में कैसे यूज कर सकते हैं, मतलब शॉर्ट साइड कैसे यूज कर सकते हैं, तो बहुत ही सिंपल है। जो हमारा Setup है उसका एग्जैक्टली आप रिवर्स कर देंगे तो आप इसे शॉर्ट साइड पे भी यूज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल राणे होल्डिंग का ही मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ। हमने तीस मिनट के टाइम फ्रेम पे आज बात करी। पहली बात तो ये कि आपको शॉर्ट करने के लिए, आपको अगर कैश सेगमेंट वाले स्टॉक शॉर्ट करने हैं तो आप सिर्फ इंट्राडे में कर सकते हो, राइट। लेकिन आपको अगर पोजीशन कैरी करना है तो आपको फ्यूचर ही शॉर्ट करना पड़ता है, आप कैश सेगमेंट वाले शॉर्ट करके उसे कैरी नहीं कर सकते, राइट। तो जो फ्यूचर होता है जिसका लॉट साइज के अनुसार आपको शॉर्ट करना पड़ता है और उसके लिए आपको जो कैपिटल है अच्छा खासा चाहिए, राइट। तो लेट्स अज्यूम ये राणे होल्डिंग का स्टॉक है, राइट। इसको अगर मुझे शॉर्ट करना है, इसी Setup को मैं उल्टा कर देता हूँ, उल्टा मतलब इस चार्ट को मैंने इन्वर्स कर दिया, राइट। इन्वर्स कर दिया तो मुझे दिख गया कि ऊपर 200 ईएमए है और बाकी की तीनों ईएमए नीचे है और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रही है। यहाँ पे जैसे हम लोग लॉन्ग साइड, जैसे मैंने ऊपर से एक रेजिस्टेंस ड्रॉ किया था, उसी तरह से शॉर्ट साइड पे नीचे मैं एक सपोर्ट ड्रॉ करूंगा, राइट। जैसे ये इसका सपोर्ट है, यहाँ पे जैसे ये कैंडल ऊपर क्रिएट हो गया, नीचे क्लोज देगी रेड कलर की, मैं इसमें शॉर्ट की एंट्री ले लूंगा और ये ऊपर का स्टॉप लॉस लेके इसमें मैं राइट करूंगा वन रेशियो थ्री टारगेट के लिए। लेकिन ध्यान रहे ये सिर्फ हम फ्यूचर में ही कर सकते हैं अगर हम बड़े टाइम फ्रेम में जा रहे हैं। अगर हमको कैश सेगमेंट के स्टॉक्स को शॉर्ट, शॉर्ट करना है तो आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे में ही ये आप कर सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे। ठीक है दोस्तों, तो ये थे इस हफ्ते के कुछ स्टॉक्स जो मैंने आपके लिए आइडेंटिफाई करके रखे थे। तो उम्मीद करता हूँ आपने सारे स्टॉक्स जो है अपने वॉच लिस्ट में डाल के रखे होंगे और आप नेक्स्ट वीक इनके ऊपर क्लोजली वॉच करेंगे, राइट। और लास्ट चार पांच हफ्ते से हम जो है थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम पे ही एनालिसिस कर रहे हैं। आप सारे स्टॉक्स निकाल के खुद भी देख सकते हैं किस स्टॉक में परफॉर्म करा है और किसने नहीं करा है। आप विन रेशो भी खुद ही निकाल के कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मुझे बताइएगा कौन से कौन से स्टॉक्स में आपने एंट्री करी और किस किस स्टॉक में आपने आपके अगर एसएल हिट हुए हैं तो मुझे आप बताइएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले हफ्ते, तब तक के लिए आप डिसिप्लिन फॉलो करिए और रिस्क को मैनेज करिए, क्योंकि यही दो मात्र हथियार है एक रिटेल ट्रेडर के पास। धन्यवाद।